ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat Katha Astrologer में स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने बेबी बॉय को कंसीव करा होता है तो प्रेगनेंसी के दूसरे महीने से ही ये सटीक लक्षण आप में दिखाई देने लगते हैं और इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर सुनें जिससे कि आप एक सही अनुमान लगा सकें। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें और बेल आइकन पर देखिए ऑल पर सेलेक्ट कर दें, जिससे जब भी मैं नई वीडियो डालती हूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। सबसे पहले लक्षण की बात करें तो दोस्तों, प्रेगनेंसी के दूसरे मंथ से ही अगर आपके सिर में रेगुलर दर्द होता रहता है तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। सेकंड है दोस्तों, सबसे बड़ा माना जाता है इस लक्षण को, अगर आपको सेकंड मंथ प्रेगनेंसी से ही बिल्कुल भी वोमिटिंग नहीं हो रही है, आपका वोमिटिंग का मन करता है लेकिन आपको वोमिटिंग नहीं हो रही है, तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। नेक्स्ट लक्षण है दोस्तों, ये भी बहुत ही सटीक और बड़ा लक्षण माना जाता है। अगर आपने कंसीव किया है और उसके दूसरे तीसरे महीने से ही अगर आपका पेट दिखाई देने लगता है, यानी अगर आपको दूसरे तीसरे महीने से ही थोड़ा-थोड़ा आपका पेट बाहर निकलने लगा है तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। नेक्स्ट लक्षण है दोस्तों, अगर प्रेगनेंसी के सेकंड मंथ से ही अगर आपके सीने में जलन होती है, यानी आपको अपने सीने में काफ़ी जलन होती है, तो ये साइन भी देखिए लड़का होने का माना जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, प्रेगनेंसी के सेकंड मंथ में अगर आपको बहुत ज़्यादा थकान महसूस होती है, आपने बहुत ज़्यादा काम नहीं किया है लेकिन फिर भी आपको बहुत ज़्यादा थकान महसूस होती है, तो ये साइन भी देखिए लड़का होने का माना जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, अगर सेकंड मंथ प्रेगनेंसी के दौरान अगर आपको बहुत ज़्यादा नींद आती है, आप कुछ काम नहीं कर रही हैं फिर भी आपको बहुत ज़्यादा नींद आ रही है, तो ये भी देखिए बेबी बॉय होने का साइन माना जाता है। माना जाता है कि शुरुआती दिनों में अगर आपको बहुत ज़्यादा नींद आ रही है लेकिन जैसे जैसे आपकी प्रेगनेंसी बढ़ती जाती है आपको नींद बहुत कम आ रही है, तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। नेक्स्ट सिम्टम है दोस्तों, ये भी बहुत ही बड़ा लक्षण माना जाता है, वो है बहुत ज़्यादा क्रेविंग होना। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान अगर आपको बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो रही है, यानी जो चीज़ें आपको बहुत पसंद थी लेकिन अब आपको वो पसंद नहीं आ रही है। देखिए नॉर्मली क्या होता है, जब आपने बेबी बॉय को कंसीव किया होता है तो बहुत ज़्यादा हार्मोनल अप डाउन होते हैं, जिस वजह से आपको जो चीज़ें प्रेगनेंसी से पहले बहुत पसंद थी लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान पसंद नहीं आ रही है, और जो चीज़ें आपको पसंद नहीं थी और वो चीज़ें आपको पसंद आ रही है, तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। अगर आपको भी देखिए सेकंड मंथ प्रेगनेंसी के दौरान बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो रही है तो कहीं ना कहीं ये लड़का होने का साइन माना जाता है। दोस्तों नॉर्मली देखिए ये सभी लक्षण हार्मोन चेंजेस के कारण होता है, यानी आपके हार्मोन्स अप डाउन होते हैं जिसके कारण होता है। लेकिन बहुत बारी देखिए इसे लड़का लड़की से जोड़कर देखा जाता है और बहुत हद तक ये सही भी निकलते हैं। तो दोस्तों इनसे आप काफ़ी हद तक अनुमान लगा सकते हैं कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है, बेबी गर्ल को। दोस्तों वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को ओम श्री गणेशाय नमः।